Madhya Pradesh की जीवनदायिनी कही जाती है माँ नर्मदा, जिसके पावन तट Mandleshwar जो कि खरगोन क्षेत्र में आता है, हम यहाँ पर मौजूद हैं। इसलिए क्योंकि Madhya Pradesh सरकार इस नर्मदा में जो कि लाखों लोगों की प्यास बुझाती है, लोगों के घरों से निकलने वाला सीधा गंदा और मटमैला पानी नर्मदा में मिल रहा है। इसे रोकने के लिए और नर्मदा को दूषित होने से बचाने के लिए Madhya Pradesh सरकार sewage treatment plant का निर्माण कई शहरों में करा रही है। Madhya Pradesh के करीब 20 ऐसे शहर हैं जहां पर सीवेज का काम चल रहा है। Mandleshwar और Maheshwar भी उन्हीं में से एक है। Mandleshwar में करीब 22 करोड़ रुपए की लागत से सीवेज का काम 2018 से चल रहा है। 2024 हो चुकी है। इन छः सालों में भी अब तक सीवेज का काम पूरा नहीं हो पाया है और उसी की ज़मीनी हकीकत जानने के लिए हम यहाँ पर आए हुए हैं। हम आपको इस खबर में वो तस्वीरें भी दिखाएंगे जहां पर नर्मदा के जल में जो लोगों घरों से दूषित पानी निकल रहा है वो कैसे मिल रहा है और इसे रोकने के लिए सीवेज का जो काम यहाँ चल रहा है वो कहाँ तक पहुँचा है, कितना निर्माण कार्य हो चुका है, लोगों को इससे क्या समस्याएं हो रही हैं उनसे भी बात करेंगे, कंपनी के जो जिम्मेदार हैं उनसे भी बात करेंगे कि अब तक कितना काम हुआ है, कितना शेष बचा हुआ है और आगे कितना समय इसको कंप्लीट होने में लगेगा।
नर्मदा में सीवेज का गंदा पानी मिलने से रोकने के लिए Madhya Pradesh सरकार ने खरगोन के Mandleshwar, Maheshwar, बड़वाह, सनावद समेत नर्मदा किनारे बसे 20 शहरों में sewage treatment plant लगाने का निर्णय लिया था। लेकिन जमीनी हकीकत ये है कि अभी तक किसी भी शहर में काम पूरा नहीं हुआ है। Maheshwar में तो निर्माण कंपनी blacklisted हो चुकी है, जबकि सरकार दावा कर रही है कि अधिकतर जगहों पर काम अंतिम चरणों में है।
अभी हम जिस जगह खड़े हैं गंगा जीरा क्षेत्र कहलाता है, जहां पर ये नाला एक बह रहा है। इसी नाले से शहर भर का तमाम जो गंदा पानी है वो आ रहा है और नर्मदा जी में सीधे तौर पर मिल रहा है। मैं चाहूँगा हमारे कैमरामैन वो तस्वीरें लोगों को दिखाएं जो गंदा पानी नर्मदा जी में शहर का आकर के मिल रहा है। और जैसा आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं कि किस तरीके से पूरे शहर का गंदा पानी जो है वो इन्हीं पाइपों के माध्यम से इकट्ठा हो रहा है और नर्मदा जी में जा कर के मिल रहा है और नर्मदा को दूषित कर रहा है। और इसी पानी को नर्मदा में मिलने से रोकने के लिए सीवेज का काम यहाँ पर किया जा रहा है।
local18 की टीम ने जब Mandleshwar में इस प्रोजेक्ट की स्थिति की पड़ताल की तो चौंकाने वाले तथ्य सामने आए। 12,000 की आबादी वाले इस शहर में 2018 में गुजरात की engineering professional company private limited को sewage treatment plant के लिए वर्क आर्डर जारी किए थे। इस प्रोजेक्ट की लागत करीब साढ़े तेईस करोड़ रुपए है और इसे दो साल में पूरा होना था, लेकिन छः साल बीत चुके हैं, काम अब भी अधूरा है। पड़ताल में हमने पाया है कि 80 से 90 फीसदी इलाके में पाइपलाइन बिछा दी गई है, लेकिन घरों से पाइपलाइन की कनेक्टिविटी नहीं हुई। 10 प्रतिशत से ज़्यादा इलाके ऐसे हैं जहां अब तक लाइन डालने का काम तक शुरू नहीं हुआ।
मुख्य पंप हाउस और प्लांट की बिल्डिंग का काम अब भी जारी है, जबकि कंपनी का दावा है कि अगले पाँच महीनों में प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा। काम की प्रोग्रेस और लोगों की परेशानियों को जानने के लिए भी हमने नगर के पंद्रह वार्डों की एक एक गली का दौरा किया और लोगों से बात की। उन्होंने क्या कहा, आप खुद सुन लीजिए।
घरों के घरों के सामने जो है पॉइंट छोड़ रखे हैं ओपन, परंतु उनको कनेक्ट नहीं कर रहे हैं।
नहीं करें मतलब अभी भी जो है घरों का पानी वो नाले में जा रहा है।
हाँ, नालियों में जा रहे हैं, बराबर है।
ये काम तो ये बहुत काफ़ी इसको समय हो चुका है, लगभग लगभग तीन से चार साल हो गए हैं। तो पहले ये बीच बीच में क्या बंद भी हो चुका, बंद भी हो गया था, लेकिन जैसे ही फिर से वापस विधानसभा और लोकसभा चुनाव हुए उसके बाद से काम ने वापस गति पकड़ी है। तो जिसमें क्या है कि कई वार्डों में काम हो भी गया है, लेकिन अभी वार्ड नंबर तेरह में कुछ क्या है कि कुछ काम बाकी है। जैसे अभी ये लाइन में वार्ड नंबर तेरह में अभी क्या है कि यहाँ पर कनेक्शन बाकी है, चेम्बर छूटना बाकी है, लेकिन ऊपर जो है वो काम पूरा हो गया, लेकिन यहाँ पे भी प्रगति पे काम है। तो अब ये नहीं कह सकते कि काम कब तक पूरा हो जाएगा।
मतलब ये है कि लाइन डली हुई है, पाइप डाल दिए हैं, लेकिन घरों में कनेक्शन नहीं हुआ, चैम्बर नहीं बन पाया है।
हाँ, वो अभी कनेक्शन अभी दिए नहीं, अभी चेम्बर नहीं छूटे अभी।
हाँ वो अभी नहीं हुए।
ये कीचड़ कीचड़ खोद के पटक गए हैं वो आते हैं चले जाते हैं। घरों के पाइप निकाल रखे हैं बाकी कनेक्शन नहीं कराया उन्होंने।
सीवरेज का काम बहुत काफ़ी धीमा चल रहा है, काफ़ी समय से काम पेंडिंग है और अभी लाइन में भी बहुत समस्या है। कुछ जगह लाइन डली है, कुछ जगह नहीं डली है।
बना के छोड़ दिए गए या कठोर दिखता है। और घर के सामने भी ये ये स्थिति देख लीजिए आप। ये आप कैमरा घुमाइए देख लीजिए।
आप आप आपके घर का पानी कहाँ जा रहा है अभी?
ये नाले में जा रहा है।
कई लोगों ने काम की गुणवत्ता पर भी सवाल उठाए हैं। कुछ जगह चेंबर ऐसे मिले जो अंदर से अधूरे हैं और बिल्कुल कमज़ोर हैं, जबकि कुछ जगहों पर निकासी के लिए पाइप तक नहीं दिए गए हैं। कई चेंबर अभी से टूट रहे हैं। लोगों के मुताबिक जब ये प्लांट शुरू होगा तो पानी सड़कों पर बहेगा और वापस घरों में ही आएगा। Sewage treatment plant के जिम्मेदार प्रोजेक्ट इंजीनियर मोहित राजपूत से हमने बात की। उन्होंने कहा कि 90 फीसदी काम पूरा हो चुका है। मार्च 2025 तक बचा हुआ काम भी पूरा कर लिया जाएगा। इसके बाद नर्मदा में गंदे पानी को मिलने से रोका जा सकेगा।
ये प्रोजेक्ट 2018 का है और ये अभी वर्तमान में सिविल वर्क 90 परसेंट ख़त्म हो गया यहाँ का। बाकी जो लाइन का है, लाइन भी हमारी 80 परसेंट हो गई है। एक मेन रोड मेन मार्केट की बच रही है, वो भी दो महीने के अंदर अंदर हो जाएगा। जो अंडरग्राउंड वो चलना है, मेन रोड है तो वहाँ दिक्कत हुई तो वेरिएशन होके अप्रूव हुई तो ओपन कट नहीं हो पाई तो उसको अंडरग्राउंड ड्रिल से करेंगे, तो वो भी है। बाकी मैकेनिकल की सप्लाई आना चालू हो गई है, तो वो भी तो हमारा ये है कि दिसंबर तक लगभग पूरा काम करके 2025 में मार्च तक पूरा इसकी कमीशनिंग कर दें।
अभी हमारे डीपीआर में तो दो थे, पर बाद में हमने करके तीन पंपिंग स्टेशन है, जिसमें एक मेन पंपिंग स्टेशन और दो इंटरमीडिएट पंपिंग स्टेशन है। तो इसमें से हमारा दो आईपीएस लगभग कंप्लीट है, एक पूरा कंप्लीट है, एक सेवेंटी एट्टी परसेंट कंप्लीट है। एक फाइनल स्लैब डालना है, बाकी ऊपर टॉप पंपिंग बनाना है, बाकी हो गया है। बाकी जो मेन पंपिंग स्टेशन था वो सिटी में था, उसमें वहाँ पे हार्ड रॉक आ गई काल एकदम, तो वो ब्लास्टिंग के कारण रुका हुआ है अपना। तो जैसे ही ब्लास्टिंग अपना नहीं परमिशन मिली है तो हमने इसको पूरी ड्राइंग डिजाइन चेंज करके उसको पूरा शिफ्ट करा हमारे प्लांट पे। तो वो भी उसका भी एक्सकेवेशन चालू है, उसका भी लगभग आधे से ज़्यादा एक्सकेवेशन हो गया है, तो उसको भी कि दो महीने में उसको भी फाइनल स्टेज पे ले आएंगे। ये मेंटेनेंस सही दिए पूरा बाईस करोड़ का प्रोजेक्ट है, चौदह चौदह पिचहत्तर इसका सब उसका है, बाकी सात करोड़ रुपए उसका मेंटेनेंस का है। बाकी जो डिले का है वो तो अब सब तरफ से था, कुछ लैंड के इशू रहे, कुछ चीज़ें हुई, काम करने में दिक्कतें हुई।
आपको बता दें कि प्रोजेक्ट के तहत तीन पंपिंग स्टेशन बनाए गए थे, जिनमें से एक मेन और दो इंटरमीडिएट स्टेशन है। इनमें से एक पंपिंग स्टेशन का काम पूरा हो चुका है, जबकि दूसरे का काम जारी है। मेन पंपिंग स्टेशन का काम अभी भी अधूरा है। इसमें मैकेनिकल और इलेक्ट्रिक वर्क बाकी है, इंजीनियर के मुताबिक। फिलहाल इस प्रोजेक्ट की ज़मीनी हकीकत को देखने के बाद यह कह पाना तो मुश्किल है कि पाँच महीने में काम पूरा होगा। बहरहाल Mandleshwar और अन्य शहरों में नर्मदा की सफाई के यह प्रोजेक्ट फिलहाल अधूरे ही पड़े हैं। local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।